Hello parents, welcome my channel parents help. My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि छोटे से ही उम्र से, यानी जब आपका बच्चा ढाई साल का हो जाता है तो ढाई साल या तीन साल के बच्चे को हम कैसे Discipline सिखाएं। बहुत ज़रूरी होता है अपने बच्चे को Discipline सिखाना, क्योंकि आजकल के बच्चे आपने देख रहे होंगे बिल्कुल अनुशासनहीन होते हैं, उनमें Discipline नाम की बिल्कुल भी चीज़ नहीं होती है। वो अपने पेरेंट्स को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करते, ना ही उनकी बात मानते हैं, बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट अपने पेरेंट्स की करते हैं। तो हम स्टार्टिंग से ही जब हमारा बच्चा बोलने लग जाता है, जब वो टू एंड हाफ ईयर का होता है, तभी से हम अपने बच्चे को बहुत सारी चीज़ें सिखा सकते हैं, किस तरीके से उनको दूसरे के साथ बिहेव करना है, किस तरीके से उसे अपनी सारी चीज़ें मेंटेन करनी है और अपनी सारी चीज़ों को किस तरीके से ऑर्गेनाइज करना है, बड़ों के साथ कैसे बिहेव करना है। तो बहुत ज़रूरी है कि अपने बच्चे को वेल डिसिप्लिन्ड बनाना और बहुत अच्छे से दूसरों को रिस्पेक्ट करना सिखाना, अपनी चीज़ों की रिस्पेक्ट करना सिखाना, ये बहुत ज़रूरी है कि छोटे बच्चों में ये पॉसिबल है, छोटे बच्चों में ही ये पॉसिबल है, बड़ों में नहीं। आप सिखा पाओगे, आप अपना सर पटक पटक के रह जाओगे, लेकिन आपके बच्चे इस चीज़ को नहीं सीखेंगे। इसलिए जब कहते हैं ना, जब कच्ची मिट्टी होती है उसी टाइम आप उसको शेप दे सकते हो, उसके बाद एक बार वो पक गया तो आप उसको किसी भी प्रकार की शेप नहीं दे पाओगे। इसलिए जब बच्चा ग्रोथ कर रहा है, जब बच्चा ठीक से बोलना सीखता है, जब बच्चे की स्कूलिंग स्टार्ट होने वाली होती है, जब बच्चा प्ले में जाने वाला होता है, तभी से ये सारी चीज़ें हम अपने बच्चे में इम्प्लांट कर सकते हैं, बच्चे को सिखा सकते हैं। जिसमें सबसे पहला जो रूल आता है, जो नियम आता है, पेरेंट्स को अपने बच्चे को सही टाइम पर उठाना और सही टाइम पर सुलाना, ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, जब आपका छोटा बच्चा होता है तभी से आप अगर ये चीज़, ये हैबिट आपने बच्चे के अंदर आपने डेवलप कर दी कि आपको दस बजे सो जाना है और आपको सुबह इतने बजे उठना है, तो कुछ टाइम के लिए ये चीज़ें, ये सर्कल है जो डिस्टर्ब रहेगा, लेकिन उसके बाद आपने ये सेट कर दिया तो लाइफ टाइम तक बच्चे का ये सर्कल सेट रहेगा, बच्चा टाइम से सो भी जाएगा और बच्चा सुबह टाइम से उठ भी जाएगा। अगर आपने ये टाइम टेबल नहीं सेट कर पाया तो जब बच्चे का स्कूल स्टार्ट होगा तो आप बच्चे को नहीं जगा पाएंगे, बच्चा बहुत ड्राउजी फील करेगा, स्लीपी फील करेगा और बच्चा स्कूल में भी हेल्दी नहीं रहेगा। तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे का वेकअप टाइम और स्लीप टाइम सेट करिए, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा डिसिप्लिन रहे बिल्कुल और उसमें किसी भी प्रकार की मतलब आपको प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े, बच्चा हमेशा ओबे रहे कि हाँ मुझे ये करना ही करना है। नंबर टू, जैसे आपके बच्चे की स्कूलिंग स्टार्ट हो जाती है, आपने बच्चे का ये सारा शेड्यूल सेट कर दिया, हाँ बच्चा टाइम से सो भी जाता है और टाइम से हम थोड़े से एफर्ट्स लगाते हैं, बच्चा उठ जाता है। तो दूसरा एफर्ट रहता है, बच्चे क्या करते हैं कि बच्चे ही नहीं पेरेंट्स की गलती होती है कि हम कम्प्लीटली अपने बच्चे को अपने ऊपर ही डिपेंड रखते हैं। बच्चे का स्कूल भी हम ड्रेसअप भी हम करेंगे, शूज़ भी हम पहनाएंगे और जो भी बच्चे की छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, बच्चे को खाना भी हम ही खिला देंगे। स्कूल में बच्चे को प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होने वाली है यदि आप ऐसा कर रहे हैं। तो इसलिए आप कोशिश करें कि इतना ज़्यादा लाड प्यार भी ना दिखाएं कि मैं अपने हाथों से अपने बच्चों को खिलाऊंगी, क्योंकि बाद में बच्चे को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, आपको नहीं करनी पड़ेगी। बच्चे का खाना ऐसे ही पैक होकर आ जाए, क्लास टीचर तो नहीं खिला देगी, उसके पास बहुत सारे बच्चे हैं। तो बच्चे को खुद से खाना खिलाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कि बच्चा खुद से अपना खाना फिनिश कर रहा है या नहीं कर रहा। कुछ बच्चों की आदत होती है कि जैसे ही वो स्कूल से आते हैं, बच्चे की यूनिफॉर्म कहीं रहती है, उस उन्होंने शूज़ अलग फेंक दिए, सॉक्स अलग फेंक दिए, जो वाटर बॉटल है वो कहीं अलग फेंक दी, सारी चीज़ें मतलब एक अच्छा खासा फैलाव आपको आपके घर में मिल जाएगा जब आपका बच्चा स्कूल से लौट के आता है। जब भी आपका बच्चा ऐसा कर रहा है, अच्छे से उसको समझा दीजिए एक फर्म टोन में कि चाहे छोटा है चाहे बड़ा है। देखिए बच्चा स्कूल जाने लग गया है, समझदार है, सारी चीज़ों को वो समझेगा। उसकी सारी चीज़ें स्पेस बना दीजिए, यहाँ पर आपको शूज़ रखने हैं, यहाँ स्कूल बैग रखना है, यहाँ आपको अपनी वाटर बोतल रखनी है और यूनिफॉर्म आपको इस तरह से नहीं फेंकनी है, प्रॉपर तरीके से आपको अपनी यूनिफॉर्म रखनी है। मैं समझ सकती हूँ कि छोटा बच्चा प्रॉपर तरीके से तह नहीं लगा पाएगा, लेकिन आप उसे रखने को कहिए, बाद में चाहे आप उसको समेट के अच्छे से रख दीजिएगा, लेकिन उसको कहिए। ये मैनर सिखाना बहुत ज़रूरी होता है। दूसरा पॉइंट क्या है कि बच्चे क्या करते हैं कि जैसे उन्होंने अपना होमवर्क किया, होमवर्क करने के बाद कहीं पेंसिल बॉक्स, कहीं उनकी बुक्स, नोटबुक्स, जब भी आप उनके बैग में से नोटबुक्स या बुक्स निकालोगे तो किसी का कवर मुड़ा हुआ है, किसी का पेज फटा हुआ है। केयर करना सिखाइए कि आपको अपनी चीज़ों की केयर बहुत ज़रूरी है, ये विद्या है, इसकी केयर करना बहुत ज़रूरी है। उनको उनका बैग लगाना अच्छे तरीके से, बैग लगाने की आदत स्टार्टिंग से ही डालिए कि किस तरीके से आपको अपना बैग ऑर्गेनाइज करना है, बुक्स कैसे लगानी है, नोटबुक्स कैसे लगानी है, पेंसिल बॉक्स में जो स्क्रब है वो आपको डेली फेंकना है, अपना पेंसिल बॉक्स आपको क्लीन रखना है, गंदा नहीं रखना। ये चीज़ें आपको स्टार्टिंग से ही सिखानी है। ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, अगर आप स्टार्टिंग के वन एंड टू ईयर कर लेते हैं बच्चे के स्कूल के टाइम में, तो आप यकीन मानिए आपकी आने वाली जो जर्नी है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। साथ ही साथ यदि आप ये सारी चीज़ें अपने पहले बच्चे के साथ कर लेते हैं तो दूसरा बच्चा ऑटोमेटिकली अपने बड़े बच्चे से सीखता है, तो वहाँ पर आपको इतने एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे। तो ये चीज़ आपको करनी है, ठीक है। अब जो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ आने वाली है वो है कि बच्चा खाना खाने के लिए बड़े नखरे उठाते हैं। आज से आप दस पंद्रह या बीस साल पहले चले जाइए, बच्चे कब खाना खा लेते थे, माँ को परेशानी नहीं होती थी। लेकिन आजकल के टाइम में माँ पीछे ले लेके घूमती हैं, मुझे ये नहीं खाना, मुझे ये नहीं खाना, मुझे ये नहीं खाना।
आपने अपने बच्चे के सामने थाली को रख दिया, खाना खाना है आपको, बच्चे ने हटा दी, नहीं मैं नहीं खाऊंगा। आपने बोला क्यों? कि मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है। आपने तुरंत इमीडिएटली, अच्छा मेरा बेटा ये खाएगा तो मैं ये लेके आती हूँ, मैं जैम लेके आती हूँ, मैं सॉस लेकर आती हूँ, फटाफट से हम कुछ में कुछ ना ऑल्टरनेट अपने बच्चे के सामने रख देती हैं, ठीक है। ऑल्टरनेट रखना बंद कर दीजिए। अगर आप चाहती हैं कि आपने जो हेल्दी फूड बनाया वो बच्चा खाए, तो ऑल्टरनेट रखना बिल्कुल बंद कर दीजिए कि अच्छा मैं ये ले आती हूँ, मैं दूध ले आती हूँ, मैं मक्खन ले आती हूँ, मैं घी ले आती हूँ, मैं सॉस ले आती हूँ, ये सब बंद कर दीजिए। थोड़ी देर के लिए थाली बिल्कुल हटा दीजिए। नहीं तो मैंने खाना यही खाना पड़ेगा, यही बनाया और हेल्दी खाना है। बच्चा नखड़े मार रहा है, तुरंत इमीडिएटली थाली हटा दो। बच्चे के समझ में आ जाएगा कि हाँ खाना हट गया और मुझे दूसरी चीज़ भी नहीं मिल रही। थोड़ी देर उसे भूख लगेगी, फिर और भूख लगेगी, फिर वो भूख को टॉलरेट नहीं कर पाएगा, फिर वो खाना मांगेगा कि मम्मा मुझे खाना दे दीजिए, मुझे भूख लगी। वही खाना वापस उसे दे दीजिए, उस खाने को वो खा लेगा, भूख में उस खाने को वो खा लेगा, जिससे कि जो भी आपने हेल्दी बनाया था वो बच्चे ने खा लिया। अगर आप उसी समय ऑल्टरनेट रख देती कि अच्छा ये दे दूँ, मैगी बना दूँ, पिज़्ज़ा बना दूँ, पास्ता बना दूँ, सॉस दे दूँ, चटनी दे दूँ, तो बच्चे को जब ऑल्टरनेट मिल जाते हैं ना तो वो हेल्दी खाना नहीं खाता, ऐसे ही नखरे मारता है, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और आपको इतना भी स्ट्रिक्ट नहीं होना कि अब तुझे खाना दूंगी ही नहीं, अब तुझे रात में भी नहीं मिलेगा, तो बच्चे वहाँ पर भी आपको ऐसे भी नहीं करना। लेकिन हाँ, उसको ऑल्टरनेट रखना बंद कर दीजिए। एक फर्म टोन में बोलिए कि हाँ तुम्हें यही खाना पड़ेगा, अभी नहीं तो बाद में तुम्हें यही मिलने वाला है। जब वो फिनिश हो जाए तब दूसरी चीज़ की आप सोचिए। तो खाने को लेकर ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप, क्योंकि आप माँ हैं, आप अपने बच्चे के लिए हेल्दी ही कुक करोगे, हेल्दी ही बनाओगे। बच्चे रोटियां नहीं खाते, पराठे नहीं खाते, उन्हें ब्रेड दे दो, सॉस दे दो और उन्हें पिज़्ज़ा दे दो, ये मैगी बना के दे दो, पास्ता बना के दे दो, मैक्रोनी दे दो, ये सारी चीज़ें खाते हैं तो उनके स्टार्टिंग में ही उनकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो पा रही है। अच्छे से घी की रोटी बना कर दीजिए, मक्खन के साथ आप बच्चे को रोटी दीजिए, हरी हरी सब्जी बनाइए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अल्टरनेट रखना बिल्कुल बंद कर दीजिए। बच्चा बिल्कुल उसको खाएगा, पूरा फिनिश नहीं कर पा रहा, ठीक है, उसने हाफ खा लिया है, जित क्वार्टर खा लिया है, खाने दीजिए, ठीक है। फोर्सली मत ठूसिए उसके मुंह में कि नहीं खा, तुझे खिला के ही छोड़ूंगी, अभी खाना है तुझे, ऐसा भी आपको नहीं करना, नहीं तो बच्चा इरिटेट हो जाएगा और जो आपने बनाया ना उसे वो आगे फ्यूचर में भी नहीं खाएगा। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। उससे क्या होगा कि बच्चे का जो खाने का Discipline है वो सेट रहेगा कि उसे जो मम्मा देगी अगर मैंने नहीं खाया तो वो हट जाएगा और मुझे कुछ और भी नहीं मिलेगा, इससे अच्छा मैं इसको खा लूँ, ठीक है। तो ये भी आपको बात ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं बच्चे के टॉयज़ के बारे में। हम क्या करते हैं, कहीं भी मार्केट में जा रहे हैं, बच्चे ने उंगली रखी, मम्मा ये चाहिए, अच्छा मेरे बेटा को ये चाहिए, फटाफट से दिलवा दिया। सेकंड डे आप देख रहे हो उसके आपको पुर्जे पुर्जे फैले हुए मिलेंगे।
तो बच्चे को उनके जो टॉयज़ होते हैं, गर्ल्स की जो बेबी डॉल्स होती हैं, उनका रिस्पेक्ट करना सिखाइए कि कितनी मुश्किल से चीज़ें कमाई जाती हैं, कितनी मुश्किल से चीज़ें आपको दिलाई जाती हैं। मना करना भी सीखिए, अपने बच्चों को मना करना भी सीखिए, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम हर चीज़ बच्चों को ला देते हैं तो वो रो कर, पैर पटक कर, सर पटक कर अपनी जिद मनवा लेते हैं। तो मना करना भी सीख लीजिए कि नहीं, ये चीज़ नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी। अगर वो बहुत ज़्यादा जिद कर रहा है तो उसके सामने कंडीशन रख दीजिए, ठीक है ये चीज़ आपको मिलेगी लेकिन आपको अपना होमवर्क अच्छे से करना है, अपनी चीज़ें ऑर्गेनाइज करनी है, अपने टॉयज़ ऑर्गेनाइज करने हैं, अपनी स्टडी अच्छी करनी है, अपने लंच अच्छे से फिनिश करना है, शर्त रख दीजिए। फिर देखिए बच्चा कैसे फटाफट से अपनी चीज़ें करेगा उस चीज़ को लेने के लिए। ठीक है, कुछ अगर बच्चे को नया चाहिए, शर्त रख दीजिए कि हम आपको ये देंगे लेकिन आपको उसके लिए हमें एक अच्छी सी चीज़ें करके दिखानी पड़ेगी, परफॉर्मेंस अच्छे करके दिखानी पड़ेगी, सारी चीज़ें आपकी स्कूल की, घर की, वो आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। बच्चे को पैसे की वैल्यू, जो रुपीज़ हैं उसकी वैल्यू करना सिखाइए। किस तरीके से पेरेंट्स कमाते हैं, किस तरीके से खर्च किए जाते हैं, उनको पैसा, आप बच्चे को पैसा बिल्कुल मत दीजिए। जो भी चीज़ बच्चे को रिक्वायर्ड है वो ला कर दीजिए। पैसे जैसी चीज़ें कोई गंदी आदत आपको नहीं डालनी है। अगर आपके पैसे कहीं रखे हैं, आपके पॉकेट में, आपके पर्स में है, कुछ बच्चे मैंने देखे हैं कि माँ के बैग में जाके चीज़ें निकालने लग जाएंगे, पापा के पैंट में से पैसे निकालने लग जाएंगे। एक तभी एक चपाट मारिए खींच के, एक वो आपकी चपाट बच्चे को ज़िंदगी भर याद रहेगी और वो फिर से कभी नहीं करेगा। और आपने लूजली छोड़ दिया, अरे बच्चा है निकाल रहा है कोई बात नहीं, नहीं, बच्चा आगे चल के अभी दस निकालें, फिर सौ निकालेगा, फिर पचास निकालेगा, वो बड़ा हो जाएगा, खूब अच्छी खासी चोरी करेगा वो। तो आपके जो पर्स हैं और आपकी मम्मी के पर्स हैं, पापा के पर्स हैं, बिल्कुल उनको छूने भी मत दीजिए कि वो कभी छूना नहीं है, कभी टच नहीं करना, इस चीज़ की परमिशन कभी मत देना। अगर चाहते हो कि फ्यूचर में आपका बच्चा लॉयल रहे आपके लिए, तो कभी भी अलाउ मत करना आप अपने बच्चे को कि पर्स में हाथ डाले या पापा के वॉलेट में हाथ डाले, कभी अलाउ मत करना, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं जो ये हमें अपने बच्चे को स्टार्टिंग से ही उनके अंदर इम्प्लांट कर देनी है कि नहीं करना है, क्या चीज़ नहीं करनी है। बहुत ज़्यादा शाउटिंग नहीं होना, बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग नहीं आपको होना, बट हाँ आपके बात में, आपकी वॉइस में एक फर्म होना चाहिए कि बेटा ये आपको नहीं करना, कि बच्चे आपकी आंखों से, आपकी टोन से ही डरे कि हाँ मम्मा ने ये बोला है वो हमें नहीं करना। तो स्टार्टिंग से ही चीज़ें अपने बच्चे में आप इम्प्लांट करिए, समझाइए, तो आपका बच्चा आप देखेंगे जब आपका बच्चा फर्स्ट सेकंड थर्ड में आएगा तब कितना Discipline रहेगा, अपनी यूनिफॉर्म जगह पर रखेगा, बैग जगह पर रखेगा, शूज़ उसकी जगह पे होंगे, अपना होमवर्क अच्छे से करेगा, सारे चीज़ अच्छे से करेगा। लेकिन ये आप तभी कर सकती हैं छोटे से, बड़े होकर जब आपके बच्चे फोर्थ फिफ्थ में आ जाएगा, सर पटक लेना, बिल्कुल समझेगा नहीं, कुछ भी नहीं करेगा वो। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। स्कूल से आया मेरा बेटा, मेरा लाडला, मैं क्या खाएगा, ला मैं तेरे ये कर दूँ वो कर दूँ, नहीं, बहुत ज़्यादा ओवर पैम्परिंग करना बंद कर दो।
बच्चे नहीं आपके कभी भी डिसिप्लिन्ड होंगे। थोड़ा सा एक बच्चे को डांटना भी सीखो, एक हल्का सा चपाट लगाना भी सीखो। मेरा कहने का यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि अपने बच्चे को मारो पीटो, ये मेरा सेंस नहीं है। मेरा कहने का मतलब है कि हमारा पहला स्टेप हमारे बच्चों को सुधार सकता है। अगर आपने पहला स्टेप ही लूजली छोड़ दिया तो आप कभी अपने बच्चे को नहीं सुधार पाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि आप कच्ची मिट्टी को ही अच्छी सी ढाल दें, जिससे वो एक अच्छा मटका बन के निकले, एक अच्छा पात्र बन के निकले। अगर आपने स्टार्टिंग में ही आप उस मिट्टी को टेढ़ा मेढ़ा कर दिया तो फिर आप उसको नहीं संभाल पाएंगे। तो डियर मॉमीज़, डियर पेरेंट्स, क्योंकि मेरी बच्ची है, मैं अपने अपनी बच्ची के साथ ये सारी चीज़ें करती हूँ, समझाती हूँ। बच्चे बड़े अच्छे से कुछ समय के लिए बच्चा नहीं कर पाता, लेकिन धीरे धीरे जब वही चीज़ रेगुलेशन में बनी रहती है कि मम्मा तो मेरे से डेली कहती है तो मैं आज कर ही देता हूँ, तो बच्चा धीरे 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 करके वो फिर उसकी आदत में आ जाती है, उसके हैबिट में आ जाती है। तो डियर पेरेंट्स, अपने बच्चे को स्टार्टिंग से ही Discipline रखें, समझाएं, सिखाएं, अपने टॉयज़ को ऑर्गेनाइज़ करना, अपने बैग को ऑर्गेनाइज़ करना, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अपना लंच फिनिश करना, पैसों की वैल्यू सिखाएं, खाने की वैल्यू करना सिखाएं, अपने पेरेंट्स की बात की वैल्यू करना सिखाएं। I hope my dear parents आपको ये Video अच्छी लगी होगी। अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा कि हाँ ये बात मुझे आपकी बहुत अच्छी लगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं आपके लिए ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आती रहूँगी। मैं नेक्स्ट Video मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।